हेलो बच्चो नमस्कार आज हम अपनी सेवंथ क्लास एन्सेयार्टी बुक हानी कॉम्ब का लेसन नमबर वन दा टाइनी टीचर्स लेकर आए हैं प्री बच्चो इस लेसन्स को हमने पिछली वीडियो में पढ़ा समझा इस वीडियो के अंदर बच्चो हम इस लेसन से संबंदित कुछ MCQs हल करते हैं हमारा पहला क्यूशन है which of the flowing is the smallest and the wisest creature यानि जो नीचे दिये गए हैं इसमें से ऐसा कौन सा जो सबसे छोटा है और सबसे बुद्धिमान जो है वो है फलाई बी एंट सी मेस्किटो यह डी वां तो हम लेसन के अंदर देखा एंट इसको बी को हम कलिक करेंगे एंट is the smallest and the wisest creature भी हमारा राइट आंशर रहेगा क्रिस्टिन टू हाव डिज दे स्टोरी आउफ एंट लाइफ साउंट तो हाव डिज दे स्टोरी ओफ एंट लाइफ साउंट कैसी है यह अंटू भी हमारा जो अक्रेक्ट हो जाएगा बी को हम जो है राइट करेंगे क्रिस्टिन आगे थर्ड हमारा कहता है कि what is the quality of एंट एक एंट की क्या quality है उसके जो है क्या गुन है क्या विसे स्टाएं है उसकी जो है hard working है A. B. disciplined है वो अनसासित है या C. intelligent है वो बड़ी जो है intelligent है बुद्धिमान है या D. all of double तो हमने देखा lessons के अंदर जो है वो very hard working भी थी disciplined बड़ी अनसासित भी थी intelligent भी थी A. B. C. ये तीनों सही है तो D. हमारा जो correct answer हो जाएगा all of double यानि जो उप्रक्त है वो सारे जो है सारे की सारी विशेषता है जो है उसकी सही है पुछन आगे next है fourth करता है कि what do ends use to pass message वो अपना जो संदेश जो है देने के लिए किन चीज़ को यूज़ करती है वो अपना संदेश देने के लिए fillers है या antenna है both A and B या ना नबदबो हमने देखा कि वो अपने जो fillers और एंटी ना दोनों को use करती है इसलिए हमारा answer जो है both A and B ये जो है correct हो जाएगा इसलिए हम सी answers को click करेंगे ये हमारा सही answer रहेगा question 5 कहता है which of the flowing is the commenced end तो इसमें बताया गए कि commenced जो मुखेत है कौन सी end वो चिंटी होती है black होती है या red होती है या white होती है या both A and B दोनों होती है तो हमने देखा कि ends जो हम उखेत है black भी होती है और red होती है इसलिए जो हमारा right answer D रहेगा black and red दोनों है white नहीं होती तो इसलिए D को हम click करेंगे और D हमारा answer जो है वो बिलकुल जो सही होगा next question कहता है कि where do ants live वो कहां रहती है चेटियां वो है कहां रहती है तो हमने lessons के देखा ant live in their ant hills तो इसका हमारा a answer जो है वो सही होगा a को हम click करेंगे 7 कहता है कि which ant is the mother of the entire populations कौन सी जो ant होती है वो जो पूरी की पूरी जो जन संख्या होती है उनकी जो है संख्या होती है उनकी जो है mother होती है queen होती है या worker होती है या soldier होती है या cleaner होती है तो queen होती है उनकी जो mother होती है वो रानी चीटी होती है वो उन सब की जो है सब की सब की माता होती है तो हम queen करेंगे यह हमारा right answer रहेगा एट्स करता है कि what is the life spend of the queen end तो इनका जो है कितना जो है वो queen end की 5 years, 10 years, 15 years या 20 years तो C answer हमारा सही रहेगा 15 years इनकी जो है life spend होती है 15 years जो है इनका जो है होती है life spend next kitchen है हमारा when does the wedding flight of the pin enter take place वो कब होता है उनकी wedding flight कब होती है कौन से motion में होती है तो यह है hot summer day भी a hot summer night या cold winter day या cold winter night तो बच्चो हमने lesson देखा उसके इंदर देखा कि यह hot summer day होता है जब उनकी wedding flight होती है और hot summer day यानि गर्मी के जो गर्म दीन होता है उसमें उनकी wedding flight होती है next kitchen what does the queen get rid of after its wedding flight रिड़ा चुटका रहा पाना कब what does the queen get rid of after its wedding flight से वो किस चीची चुटका रहा पाला थी eyes, ears, legs या wings तो wings अपने पंखों से वो यह हमारा right answer हो रहेगा पंखों के जो है किस आते हैं wedding flights के दोरा यह मारा right answer हो रहेगा D को हम click करेंगे kitchen 11th आगे है की what can we learn from an ant हम एक ant सी क्या सीख सकते है हम क्या सीख से विलती है हम क्या सीख सकते है hard work है sense of duty है या DC plans है या all of the book है तो हम यह तीनों बाते हमें एक ant से एक चीटी से सीख सकते है ant is very hard working हो होती है बड़ी sense of duty होती है और very disciplined maintain करने वाली होती है तो यह तीनों बाते हम सीख सकते है all of the book हमारा right answer रहेगा तो यह जवाब सही है इसलिए हम D को click करेंगे which is the ant cow which is the ant cow तो यह हमारा जो है green fly है एंट्स काव कौन से है वो ग्रीन फ्लाई है और next है which of the flowing creatures lives in an ant hill ant hill के अंदर which of the flowing creature lives in an ant hill के अंदर कौन कौन से रहते हैं beetles है leather beads of ant है यह green fly है यह all of the तो यह सारे के सारे जो है ant hills के अंदर रहते हैं इसलिए हम डी को कलिक करेंगे बचो इस परकार से हमने दा टानी टीचर से समंदित कुछ mcqs देखें इस वीडियो को आप बार बार देखें समझें और जो है अपनी कोपी में आप इन क्रेशन को लिखें प्रेक्टिस करें और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत धन्यबाद वेरी वेरी थेंक्स नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करेंगे पीस थेंक्स थेंक्स जापका बहुत रहुत वेट करेंगे लिए वे जापका बेग्स